भारत माता की। प्रधानमंत्री जी, मेरा आपको नमस्कार।
नमस्कार।
मैं जगदेवराव पवार, हिंगोली लोकसभा क्षेत्र के हदगांव विधानसभा पाथरड मत बूथ क्रमांक 222 का बूथ प्रमुख हूँ। सर, मेरा प्रश्न है, सर, पिछले चार सालों में आम नागरिकों का रिश्ता बदला है, कई सरकारी प्रक्रिया सरल हुई है। आप भी ईजी ऑफ लिविंग के बारे में बात करते हैं, एक बार नागरिकों के लिए इसका क्या अर्थ है? जय हिंद।
जगदेव राव नमस्कार। बसा बसा। ऐसा कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि किसी परियोजना का फीता काटना और फिर उसे अपने भाग्य पर छोड़ देना, ये हमारे सिस्टम का एक हिस्सा ही बन गया था। एक तरीके से कहा जाए तो पीपल फ्रेंडली व्यवस्था के निर्माण में से लोगों के जीवन को आसान बना ईज ऑफ लिविंग है। एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें पीपल फर्स्ट के नजरिए से हर प्रोसेस डिजाइन है, सामान्य व्यक्ति को केंद्र में रखते हुए नीतियों का निर्माण हो और ऐसे निर्णय लिए जाएं जिनसे लोगों के जीवन में आसानी आए, यही ईज ऑफ लिविंग है। मैंने लोगों को सरकारों से जद्दोजहद करते हुए बहुत करीब से देखा है। छोटी छोटी चीजों को सरकार से करवाने के लिए परेशान होते हुए देखा है। हमने आने के बाद चार प्रिंसिपल काम करना शुरू किया। एक, जितनी चीजों को नागरिकों के विश्वास पर छोड़ा जा सकता है, सरकार उसमें से निकल जाए। टेक्नोलॉजी की मदद से जहां जहां ह्यूमन इंटरवेंशन खत्म कर सकते हैं वहां करना। सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज से संबंधित इंफ्रास्ट्रक्चर का छोटे शहरों और गांवों तक में विस्तार करना। पूरे गवर्नेंस के तंत्र को जनता के प्रति संवेदनशील बनाना, जवाबदेह बनाना, अपने डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट कराने के लिए कि कितने चक्कर काटने पड़ते थे। देश के नागरिक पर अविश्वास का एक माहौल था और इसलिए हमने आने के कुछ हफ्तों के भीतर ही इस नियम को समाप्त कर दिया। सेल्फ अटेस्टेशन को ही पर्याप्त बना दिया। आज सिस्टम का मान्य लोगों पर विश्वास करता है। इसके कई उदाहरण आप देख सकते हैं। ट्रेनों में अब यात्रा करने के लिए ई टिकट खरीदना पर्याप्त है। जब कोई पुलिस वाला आपसे ड्राइविंग लाइसेंस, ऑटो इंश्योरेंस या कोई अन्य दस्तावेज दिखाने को कहता है तो अब आप उसे अपने मोबाइल में रखी डॉक्यूमेंट्स भी इलेक्ट्रॉनिक कॉपीज भी दिखा सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स को साथ में लेकर घूमने की जरूरत नहीं है। हम अपने साथ साथ प्रक्रियाओं को भी 21वीं सदी की तरफ लेकर जा रहे हैं। हमारे बुजुर्गों को पेंशन पाने के लिए अपने जीवित होने का प्रमाण पत्र बनवाने के लिए खूब धक्के खाने पड़ते थे, वो सब कम हो गया। अब उन्हें जीवन प्रमाण पोर्टल पर आधार लिंक डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र प्रदान किया जाता है। अब अधिकांश प्रक्रिया हमने ऑनलाइन कर दी है, जो सरल भी है और संवेदनशील भी है। अब स्कॉलरशिप का लाभ लेने के लिए छात्रों को किसी को खर्चा पानी देने की आवश्यकता तो नहीं है। ऑनलाइन अप्लाई और डीबीटी से स्कॉलरशिप सीधे बैंक खाते में जमा हो जाती है। आपको याद हो गया कि पहले गैस कनेक्शन हो या बिजली कनेक्शन, काफी दिन लग जाते थे। अब यह काम ऑनलाइन बहुत कम समय में हो रहा है। आप में से कई लोगों ने इसको स्वयं अनुभव किया होगा कि अब इनकम टैक्स रिफंड्स कुछ ही दिनों में मिल जाते हैं, जहां पहले महीने लग जाते थे। और अब तो हम एक दिन में इनकम टैक्स रिफंड मिले उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। भीम ऐप के माध्यम से डिजिटल लेन देन को बहुत ही सरल बना दिया गया है। इसी तरह से यदि आप उमंग ऐप डाउनलोड करते हैं तो लगभग 70 से ज्यादा 300 अधिक सरकारी सर्विसेज आपको अपने मोबाइल पर ही मिल जाती है। आपको याद होगा, पहले पासपोर्ट बनवाना भी एक प्रकार से चुनौतीपूर्ण कार्य हुआ करता था, क्योंकि उस वक्त देश में बहुत कम पासपोर्ट केंद्र हुआ करते थे। मैं खुद ऐसे लोगों को जानता हूं जो दूसरे शहरों में सैकड़ों किलोमीटर की यात्रा करते थे और कुछ दिनों के लिए किसी और के घर में रहते थे, क्योंकि उनके शहर में पासपोर्ट कार्यालय ही नहीं था। ऐसा क्यों है कि आजादी के 60 साल बाद भी देश में केवल 77 पासपोर्ट सेवा केंद्र थे? केवल साढ़े चार वर्ष में ही हमने उस संख्या को 77 से 300 के पार पहुंचा दिया है। गांव-गांव तक कॉमन सर्विस सेंटर्स, के माध्यम से सरकारी सेवाओं को पहुंचाने का काम भी बहुत बड़े स्तर पर किया गया है। आज देश में ढाई लाख से ज्यादा सीएससी काम कर रहे हैं। इसी तरह का एक और कदम है मैंने उठाया, जिसका लाभ हमारे, और वो है कुछ सरकारी नौकरियों के लिए इंटरव्यूज का समाप्त होना। एक तरह से कहा जाए तो इंटरव्यू से भ्रष्टाचार को भी बढ़ावा मिल रहा था, हमने इसे समाप्त कर दिया। अब योग्यता के आधार पर ही नौकरियां दी जाती हैं।